अब हम जानते हैं विलियन की प्रावस्था से अधिशोषण जो ठोच पदार्थ होते हैं वह विलियनों से भी घुले ह्वे पदार्थों को अधिशोषी कर लेते हैं उधारन के लिए यदि हम एसिटिक एसिट के विलियन में चार्कॉल को डालकर हिलाएं तो कुछ समय के बाद हम देखते हैं कि एसेटिक एसेट का जो विलियन की सांद्रता है वह कम हो जाती है वह इसलिए हुआ क्योंकि एसेटिक एसेट के अनु है वह चारकॉल के द्वारा अधिशोशित कर लिए जाते हैं इसी तरह से यदि हम नीले लिटमस के विलियन में चारकोल डालकर हिलाते हैं तो कुछ समय के बाद विलियन का जो रंग है वह रंग हीन हो जाता है क्योंकि यहां पर जो लिटमस का रंग है वह ठोस के द्वारा चारकोल के द्वारा अधिशोशित हो गया है इसी प् मगनिस्यम हाईड्रॉक्ण साइट चाहिए अधिशन मेगनेसंशन उपस्थथि में यदि इस ऐख शेपित किया जाता है तो यह प्राप्त होता है क्योंकि मेगनेस फालायर्ण के ऊपर मेगनेस अधिशोषित हो जाते हैं यदि हम विलियन प्रावस्था से जो अधिशोषण की प्रक्रिया है उसको प्रभावित करने वाले कारक को देखें तो विलियन अवस्था में भी अधिशोषण जो है वह ताप के द्वारा प्रभावित होता है जैसे जैसे ताब बढ़ता है अधिशोषन की मातरा में कमी आती है। इसी तरह से यहाँ पर हम बेखें कि अधिशोषक के प्रिष्ट का छेतरफल भी इसे प्रभावित करता है। इसके अलावा विलियन प्रावस्था से अधिशोषन को जो मुख्य चीज प्रभावित करती है वो है विलियन में उपस्थित विले पदार्थ की सांद्रता जितनी अधिक होती है अधिशोषन की मात्रा भी उतनी ही अधिक होती है इसके अलावा विलियन से होने वाले तथा अधिशोषक दोनों की प्रकृती भी इसे प्रभावित करती है दिशोषन विल्यनक के द्वरा विल्यन प्रवस्था से अधिशौशन को भी हम फुंड़े यहां पर प्रेशर के इस्थान पर दाब के स्थान पर हम सांद्रता प्रद का उप्योग करते हैं यहने कि यदि हम इसे विलियन के रूप में प्रदर्शित करें तो हम इस तरह से लिखेंगे x by m is equal to k c to the power 1 by n और यदि हम इसका log लें तो यह प्राप्त होगा log x by m is equal to log k plus 1 by n log c और यदि हम इसे log x by m को y axis पर रखते हुए तथा log c को x axis पर रखते हुए graph plot करें तो हमें एक सरल रेखा प्राप्त होती है जिसका slope हमें 1 by n के मान दर्शाता है तथा जिसमें x अक्षपर जो अन्ता खंड है वह log k के मान को दर्शाता है और इस तरह से यहाँ पर सरल रेखा का प्राप्त होना हमें front leg के आईसो थर्म की सत्यता को प्रदर्शीत करता है विलियन प्रावस्था से अधिशोषन के मान को हम प्रायोगिक तौर पर भी ग्यात कर सकते हैं इसके लिए मान लीजे हम acetic acid के अलग-अलग सांद्रता के विलियन लेते हैं और इन सभी विलियनों में की समान मात्रा ली जाती है इन समान मात्रों में प्रतेक में अधिशोषक यानि की चारकोल के निश्चित द्रव्यमान को डाल दिया जाता है और इस निश्चित द्रव्यमान के द्वारा पहले विलियन की सांद्रता ग्यात की जाती है और इसके बाद अंतिम सांद्रता ग्यात की जाती है और इन दोनु सांद्रताओं का अंतर हमें X के मान को प्रदर्शित करता है और इसके द्वारा X के मान को हम फ्रंडलिक समीकरण में रखकर हम फ्रंडलिक समीकरण की सत्त्या को प्रमानित कर सकते हैं आईए अब अधिशोषण प्रक्रिया के अनुप्रयोगों को जाने सबसे पहला अनुप्रयोग है उच्च निर्वात उत्पन करने में निर्वात से ताथपरे होता है वहाँ पर एक मातर भी लेश मातर भी वायू ना हो और इस तरह जब हम निर्वात पंप से निर्वात किसी ट्यूब से या बंद पात्र से pump के द्वारा पूरी वायू को निकाल लेते हैं उसके बाद भी यदि वहाँ पर लेश मात्र वायू बची होती है तो उसे भी वहाँ पर चारकोल या activated चारकोल रग दिया जाता है और वहाँ चारकोल अधिशोशन के द्वारा अंतिम या लेश मात्र वायू को भी अधिशोशित कर लेता है और इस तरह से उच्च निर्वात उत्पन किया जाता है दूसरा अनुप्रयोग है अधिशोशन का गैस मास्क जैसा कि आप जानते हैं जो माइनिंग या खनन प्रक्रिया में लगे लोग होते हैं वो उन्हें एक गैस मास्क दिया जाता है क्योंकि खनन के दवरान कभी-कभी विशयली गैसे निसकाशित होने लगती है और जोकि यह जो गैस मास्क होता है उसके अंदर एक्टिवीटेड चारकोल भरा होता है अता यदि यह विशयली गैसे वहाँ पर रिलीज होती हैं तो चारकोल के दवारा वो अधिशोशित कर ली जाती है और जिससे व्यक्तिक के जीवन की रक्षा हो जाती है तीसरा और महत्वण उप्योग है आर्दता का नियंतरन ये तो आप पहले जान चुके हैं कि सिलिका जल या एलूमिना जल जैसे जो पदार्थ हैं वो अधिशोशन के द्वारा नमी को अधिशोशित कर लेते हैं और इस तरह से वातावरण की नमी को अधिशोशित करके ये शुष्क वातावरण उपस्थित करते हैं जिससे हमारी बहुत सी चम्रे की चीजें या इलेक्ट्रोनिक समानों की सुरक्षा होती है अगला अनुप्रयोग है विलियन से रंगीन अशुध्यों को हटाने के लिए बहुत से प्रक्रम में जैसे कि हमने चीनी उद्योग में देखा या अन्य पदार्थों में जो अशुध्य होती है यह मटमेला रंग होता है उसे दूर करने के लिए प्राय जानतो चारकोल का उप्योग किया जाता है जानतो चारकोल वह भी एक प्रकार का चारकोल है जो की जनतों की हड़ी को वायू की अनुपस्थती में गर्म करके उच्चेताप पर गर्म करके बनाया जाता है और इस तरह से इसमें जो अशुद्धी के रंग होते हैं वो अधिशोशित हो जाते हैं तथा जो प्रात्तविलियन होता है वो रंगहीन होता है। अगला अनुप्रयोग है विश्मांगी उत्प्रेरण। बहुत सारे ऐसे और दोगिक प्रक्रम हैं जैसे की अमोनिया निर्मान की हैबर विधी या फिर सलफूरिक एसड निर्मान की संपर्क विधी या हम देखें जो वनस्पती तेल होते हैं उनको जब हम वनस्पती घी में परिवर्थित करते हैं तो वहां पर उप्योग होने वाली जो हाइड्रोजनी करण की प्रक्रिया होती है यहां पर भिन भिन ठोस उत्प्रेरकों का उप्योग किया जाता है अमोनिया निर्मान में जहां पर हम लोहे का उप्योग करते हैं जो की अमोनिया गैस को करके दोनों के बीच अभिक्रिया को सरल बनाता है इसी तरह से हम देखें जो हाइड्रोजनी करण की क्रिया होती है उसमें निक्ल जो सुक्ष्म विभाजित निकिल धातू होती है वह हाइड्रोजन को अधिशोशित कर लेती है तथा जो तेल होते हैं संत्रप्त वसा को हाइडरोजनी करण के द्वारा संत्रप्त वसा में परिवर्तित करने में सहायता करती है इसके बाद हम देखें अगला जो अनुप्रयोग है अधिशोशन का वह है अक्री गैसों का प्रथक करन आपने काफी कठिन था लेकिन अधिशोशन प्रक्रिया की जानकारी होने के बाद इनकी चारकोल पर और खासकर हम देखें नारियल का जो चारकोल होता है इन पर इनकी अधिशोशन की मात्रा भिन भिन होती है अतह भिन भिन ताप पर इन्हें नारियल के चारकोल पर अधिशोशित करके अलग अलग प्राप्त करना संभव हो पाया और इस तरह से अक्री गैसों की पहचान हो पाई अगला अनुप्रयोग जो अधिशोशन का है वह है व्याधियों का उपचार बहुत सी ऐसी व्याधिया बीबारियां होती हैं जिसमें की विभने किटानूं को या विभने प् से यह हमारे जीवन की रक्षा करती हैं अगला अनुप्रयोग है अधिशोशन का वह है जाग प्लवन विधी आपने जैसे पढ़ा ही है कि धातु कर्मी प्रक्रम में जब हम अयस्कों का सांद्रन करते हैं तो वहां पर सलफाइड अयस्कों के सांद्रन के लिए जाग पीस कर उसे पानी के साथ उसको उसका मिला लेते हैं और उसमें फिर हम कोई जाग कारक तथा चीड या फैटी एसिड तेल मिला दे दे हम और जो कि यह तेल जो है वह सलफाइड अयसकों को चारों तरब से उसके उपर लेयर बना लेता है और जब यहां पर उच्छ वायू क अपर उत्वाख किया जयता है तो जो जहाग उत्पन होता है वह उसमें सारे सलफाइड अयसक एकत्रित हो जाते हैं और ज्फ्या चुक्की हलका होता है और इसलिए ज्ञाग के साथ निकल कर उपर आ जाते हैं जिन्हें प्रिथक कर लिया जाता है जो इस तरह से हलके सेलफाइड अयसकों को भारी जो गैंग होते हैं यानि कि सिलका जल वेगारे से प्रिथक किया जाता है इसके बाद जो अगला अनुप्रयोग है अधुशोषन का वह है अधिशोषन सूचक कई ऐसे पदार्थ होते हैं जैसे की सिलवर हलाइड है ह हुआ या magnesium hydroxide हुआ जब यह अवक्षेपित होते हैं तो यह कुछ सूचकों को अपनी सत्था पर अधिशोशित कर लेते हैं और जैसे ही यह इन सूचकों को अपनी सत्था पर अधिशोशित करते हैं तो यह रंग उत्पन करते हैं और इस रंग के द्वारा हमें अंतिम बिंद हुआ तथा कुछ डाइज है ना इस प्रकार के सूचकों के रूप में उप्योग में लाए जाते हूं अगला जो उप्योग है अधिशोषण का वह है वन लेखली विसलेशन जो क्रोमेटोग्राफी प्रक्रिया है वह अधिशोषण के सध्धान्त पर आधारित है जो जिसका रूप्योग विभेन प्रकार के वैसलेशिक कार्यों तथा अध्योगिक जगत में महत्वण भूमिका होती है तो इस तरह से हमने देखा कि अधिशोषण प्रक्रिया का हमारे लिए काफी महत्व है